नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम। और अगर घोटालों की बात होगी और नेहरू Gandhi परिवार का नाम न आए उसमें, तो ये बड़ी बेइज्जती की बात समझी जाती है नेहरू Gandhi परिवार के लिए। Rajiv Gandhi foundation में जिस तरीके से नए नए घोटाले सामने अब आ रहे हैं, नई नई चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं, उसके बाद तो ये नेहरू Gandhi परिवार पूरी तरीके से बेनकाब हो चुका है। आपको याद होगा, Rajiv Gandhi जब प्रधानमंत्री हुआ करते थे तब उन्होंने एक बात कही थी कि जब delhi से एक रुपया भेजा जाता है तो गांव तक पहुंचते पहुंचते या फिर उस जो इस व्यक्ति तक भेजा गया है पहुंचते पहुंचते वो पंद्रह पैसे बचता है। इसको Rahul gandhi जब अध्यक्ष बने थे तो Rahul gandhi ने कहा कि मेरे पिताजी ने कहा था तब पंद्रह पैसे पहुंचते थे और अब तो पाँच पैसे बड़ी मुश्किल से पहुंचते हैं। लेकिन आज हम जो आपको बताने जा रहे हैं उस बात पर Congress party और ये नेहरू Gandhi परिवार पूरी तरीके से कायम है। वो Rajiv Gandhi की उस भविष्यवाणी को या उस तथ्य को झुटलाना नहीं चाहते हैं और अब ये ऐसी स्थिति इन्होंने पैदा कर दी है कि वो जो पैसा है वो पाँच पैसे से भी कम पहुंच रहा है और इसके आज सबूत भी हम आपको देंगे। दरअसल Rajiv Gandhi foundation को गेट्स फाउंडेशन से, जो कि बिल गेट्स का था, एक लाख डॉलर की एक रकम मिलती है और इस रकम के द्वारा Rajiv Gandhi foundation जो वायदा करता है उस वायदे में कहा जाता है कि रायबरेली और बाराबंकी में दो लाइब्रेरी बनाई जाएंगी या लाइब्रेरी के लिए किताबें खरीदी जाएंगी। इसको लेकर गेट्स फाउंडेशन इसका पैसा देता है और उस पैसे से ये लोग क्या करते हैं, कितना पैसा पहुंचता है, उसका जवाब दोनों जगह की लाइब्रेरी के लाइब्रेरियन ने दिया। बाराबंकी वाले ने बताया कि हमारे पास तो कुछ मिला ही नहीं, यानी कि जो कि रकम थी एक लाख डॉलर की, उसमें से एक डॉलर भी उनको नहीं मिला। रुपए में अगर बात करें तो उन्हें सत्तर रुपए भी नहीं मिले। और दूसरी जो लाइब्रेरी थी रायबरेली की, उसके लाइब्रेरियन ने बताया कि हाँ जी, हमें तो मिला है एक लाख रुपए। अब आप समझ लीजिए कि एक लाख रुपए और एक लाख डॉलर में पचहत्तर गुने से ज़्यादा का अंतर है आज की डेट में अगर बात की जाए। और अगर इस बात को करें, जब दो हज़ार तेरह में ये हुआ था तब भी उस हिसाब से भी जो पैसा था वो करीब करीब साठ लाख रुपए के करीब बैठता है। और उसमें से Rajiv Gandhi की विधवा sonia gandhi, Rahul gandhi और प्रियंका वाड्रा ने जिस काम के लिए वो पैसा लिया था उस काम के लिए केवल एक लाख रुपए दिए। यानी कि अगर हिसाब लगाया जाए तो Rajiv Gandhi के हिसाब से जो रकम बैठती थी उसी को इन लोगों ने अब तक बरकरार रखा और केवल एक लाख रुपए देकर बाकी पैसा अपने पास रख लिया। ये Rajiv Gandhi foundation के काम करने का एक तरीका है जो हमने आपको बताया।
अमेठी में एक ज़मीन होती है जिसका नाम है सम्राट साइकिल की ज़मीन, करोड़ों अरबों रुपए की ज़मीन है और उस ज़मीन को भी जब विवाद चला तो उस ज़मीन को Rajiv Gandhi foundation को ये कहकर दे दिया गया कि यहाँ पर गरीब महिलाओं को सिलाई वगैरह की ट्रेनिंग दी जाएगी। और जब हम उस ज़मीन के पास पहुँचे, उस इलाके में पहुँचे तो देखा कि वहाँ कुछ नहीं था, ताला लगा हुआ था, अंदर एक फैमिली रहती थी और चारों तरफ जंगल के बीच में वो सम्राट फैक्ट्री की ज़मीन है और उस पर ताला लगा हुआ है। जब पूछा गया कि क्या वास्तव में यहाँ महिलाएं आती हैं तो आस पड़ोस के लोगों ने बताया कि जी कोई महिला यहाँ ट्रेनिंग लेने नहीं आती है, ये तो सिर्फ दिखावा है। तो ये कुछ नमूने हैं Rajiv Gandhi foundation के काम करने के तरीके के और यही वजह है कि इस फाउंडेशन में चीन से पैसा लिया गया, चीन की सरकार से पैसा लिया गया, तमाम ऐसे संस्थाओं से, लग्जमबर्ग की एम्बेसी से पैसा लिया गया, चीन के दूतावास से पैसा लिया गया और चीन की कई बड़ी कंपनियों से पैसा लिया गया। इवन इस फाउंडेशन में भारत सरकार के बजट से भी 100 करोड़ रुपए जब ये फाउंडेशन बना था तब दिए थे, तब के तत्कालीन वित्त मंत्री और भारत के सबसे बड़े अनर्थशास्त्री मनमोहन सिंह के द्वारा, और उस समय संयोग से प्रधानमंत्री हुआ करते थे पीवी नरसिम्हा राव। उसके बाद वित्त मंत्री होते हुए मनमोहन सिंह ने यह भी कहा था कि अगर जरूरत पड़ी तो 200 करोड़ रुपए हम और दे देंगे, यानी कि तब का जो बजट था उसका लगभग 0.3% पैसा देने की बात कही थी तब के तत्कालीन वित्त मंत्री मनमोहन सिंह नाम के भारत के सबसे बड़े अनर्थशास्त्री ने, जिनके अनर्थों का पूरा कच्चा चिट्ठा अगर खोलने पर हम आए हैं तो सुबह से लेकर शाम हो जाएगी, लेकिन घोटालों की फेहरिस्त पूरी नहीं हो पाएगी। तो उस फाउंडेशन का काम इस तरीके से था कि ये लूटते थे और सारा का सारा पैसा नेहरू Gandhi परिवार के पास पहुंचा दिया जाता था। और इस फाउंडेशन में एक ट्रस्टी के तौर पर मनमोहन सिंह अभी भी बने हुए हैं, पूर्व वित्त मंत्री चिदम्बरम भी बने हुए हैं जो सौ दिन तिहाड़ में काट कर आए हैं, मोतीलाल वोरा भी बने हुए हैं। ऐसे तमाम लोग हैं, ऑस्कर फर्नांडिस जैसे, जो इस फाउंडेशन में बैठे हुए हैं और देश के समाज के पैसे को और विदेशों से आए हुए पैसे को भी बड़ी आसानी से हड़प कर जाते हैं। और उसी हड़प नीति के तहत delhi के लुटियन जोन में, जो कि राष्ट्रपति भवन से मुश्किल से एक किलोमीटर के दूर पर एक दो कर दो एकड़ जमीन को भी इस फाउंडेशन में दे दिया गया। दरअसल ये जमीन पहले Congress party को मिली थी Congress party का कार्यालय बनाने के लिए, फिर उस कार्यालय की जगह इंदिरा गांधी ने उसको जवाहर भवन ट्रस्ट कर दिया। उसके बाद उस जमीन को Rajiv Gandhi ने बदल दिया और बाद में जब मनमोहन सिंह की सरकार आई तो मनमोहन सिंह की सरकार ने उसको Rajiv Gandhi foundation का कार्यालय बनाकर Rajiv Gandhi foundation से जुड़ी हुई चार संस्थाओं में बांट दिया और इस तरीके से लूट की ये पूरी कहानी अपनी परिणति तक पहुंच गई। ये जो ड्रामा हुआ उसको लेकर अब सवाल उठने लगे हैं कि दो एकड़ जमीन, वो भी लुटियन जोन के सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, सबसे ज़्यादा महंगे इलाके में, आप समझ सकते हैं उसकी कीमत अगर आज के द, जो दाम है उस ज़मीन के उस पर लगाई जाए तो ये सैकड़ों करोड़ रुपए से ज़्यादा बैठेगी।
क्योंकि आज लुटियन जोन में एक एकड़ का बंगला भी कम से कम 500-700 करोड़ रुपए का होता है। तो उस हिसाब से 1000 करोड़ से ज़्यादा की ये ज़मीन है और उस ज़मीन पर Rajiv Gandhi foundation नाम के उस संस्था को बिठा दिया गया है जिसका काम कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पैसे इकट्ठा करना है, चाहे वो देश से हों, देश की सरकारी कंपनियों से हों, देश के मंत्रालयों से हों या फिर विदेश के मंत्रालयों या विदेशी दूतावासों से हों, विदेशी सरकारों से हों या गेट्स फाउंडेशन जैसे दूसरे एनजीओ से हों। और उस सब के ऊपर किसी का कब्जा है तो वो एक परिवार का है, नेहरू Gandhi परिवार का है, Sonia Gandhi का है, Rahul gandhi का है, प्रियंका वाड्रा का है या फिर मनमोहन और चिदम्बरम का है। ये लूट की ऐसी कहानी है जिसने भारत को बहुत नुकसान पहुंचाया है। इसी फाउंडेशन ने पैसा लिया था चीनी दूतावास से और उसके बदले में भारत का जो विदेश व्यापार था चीन के साथ उसको 33 गुना बढ़ा दिया गया था और उसका परिणाम भी ये हुआ कि भारत का जो व्यापार घाटा था चीन के साथ में वो बढ़कर 33 गुना हो गया। और ये सब करने वाले कौन थे आप समझ जाएंगे, भारत के सबसे बड़े अर्थशास्त्री मनमोहन सिंह, जो संसद में एक बार कहते थे कि Caesar's wife should not be blamed for anything, यानी कि सीजर की पत्नी को किसी भी बात का दोष नहीं दिया जा सकता, उसी तरीके से मुझे भी दोष नहीं दिया जा सकता क्योंकि मैं तो खुद घोटाले नहीं करता हूं। अगर यही बात है तो महाभारत के लिए धृतराष्ट्र और गांधारी को आप दोष नहीं दे सकते। धृतराष्ट्र ने आंखें बंद कर रखी थी या उनकी आंखें नहीं थी, इसलिए उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता था और इसी वजह से वो किसी बुराई का, किसी गलत काम का विरोध नहीं करते थे। जो कुछ करता था दुर्योधन करता था, इसलिए धृतराष्ट्र को दोष नहीं दे सकते। क्या ये तर्क आपको हजम होता है? बिल्कुल नहीं। और यही वजह है कि जब प्रधानमंत्री एक बार संसद में पिछले दिनों बोल रहे थे और तब उन्होंने कहा था कि घोटाले पे घोटाले होते रहे और मनमोहन सिंह कहते रहे कि मैं ईमानदार हूं, और मनमोहन सिंह को ऐसा लगता है कि उन्हें रेन कोट पहनकर बारिश में नहाने का तजुर्बा हासिल है, यानी कि वो बारिश में नहाने का एक कौशल है वो भी दिखा देते हैं और शरीर पर छींटे भी नहीं पड़ते। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। मनमोहन सिंह के दामन पर इतने दाग लगे कि अगर आप उन्हें सही तरीके से देखना चाहें तो उनका दामन बहुत ज़्यादा दागदार नजर आएगा और मनमोहन सिंह एक अर्थशास्त्री नहीं बल्कि अनर्थशास्त्री आपको नजर आएंगे, क्योंकि उन्होंने घोटाले पे घोटाले किए और Gandhi परिवार ने जो लूट इस देश के साथ की, जो धोखाधड़ी इस देश के साथ की, जो घोटाले इस देश के साथ किए, उन सभी पर पर्दा डालने का काम इस कठपुतली प्रधानमंत्री ने 10 साल तक किया था। वित्त मंत्री बनने से लेकर प्रधानमंत्री बनने तक ये हमेशा Gandhi परिवार को लूट के नए नए रास्तों पर चलवाते रहे और उस पर पर्दा डालते रहे, जिसका परिणाम ये हुआ कि Gandhi foundation, Rajiv Gandhi foundation ने इतने ज़्यादा घोटाले कर दिए, इतनी ज़्यादा ज़मीनें ले ली और उसके साथ साथ जिस तरीके से नेशनल हेराल्ड केस हुआ जिसमें माँ बेटे जमानत पर चल रहे हैं, दूसरी तरफ मनमोहन सिंह के ही प्रधानमंत्री काल में प्रियंका वाड्रा का पति रॉबर्ट वाड्रा तमाम ज़मीनों के घोटाले करता रहा, घोटाले पे घोटाले करता था।
घटाटोप घोटाले करता था। इतने घटाटोप घोटाले हुआ करते थे कि लोगों को समझ में ही नहीं आता था कि ये घोटाले में वाड्रा परिवार है या फिर वाड्रा परिवार में घोटाला है। तो ये घोटालों का जो परिवार है इसकी फहरिस्त बहुत लंबी है। हमने आपको दो उदाहरण दिए हैं कि किस तरीके से Rajiv Gandhi ने ये कहा था कि हम एक रुपया भेजते हैं तो पंद्रह पैसे पहुंचते हैं, और उस बात को उनके बेटे ने, उनकी बहू ने, यानी पत्नी ने और बेटी ने और उनके दो खासम खास चमचों मनमोहन सिंह और चिदम्बरम ने भी उस बात को चरितार्थ किया। गेट्स फाउंडेशन से एक लाख डॉलर मिला, उन्होंने एक लाख रुपए दिए। दूसरी तरफ एक जो जमीन हुआ करती थी एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा की, उस जमीन को कब्जा करके वहां पर Rajiv Gandhi foundation का कार्यालय बना दिया गया। यानी कि अब वो जमीन सरकारी तौर पर और कागजों के हिसाब से Rahul gandhi, प्रियंका वाड्रा और sonia gandhi के निजी मिल्कियत बन चुकी है। तो ये है इस नेहरू Gandhi परिवार की कहानी, जिसमें आपको घोटाले ही घोटाले नजर आएंगे। इसमें लोगों को जो पैसा गरीब कल्याण के लिए मंत्रालयों को दिया जाता था उस पैसे को भी ट्रांसफर किया गया। इसमें पीएसयू का पैसा, स्टेट बैंक जैसे बैंक का पैसा, तमाम गेल से लेकर ओएनजीसी जैसी जो राष्ट्रीय कंपनियां हैं उनका पैसा भी इसमें दिया गया और उस पैसे से कुछ भी नहीं किया गया। सिर्फ और सिर्फ Rajiv Gandhi की पत्नी sonia gandhi, Rahul gandhi, प्रियंका वाड्रा जैसे लोगों की जेबें भरी गई और उनको अय्याशी के लिए धन मुहैया कराया गया। इस पूरे मामले को लेकर जिस तरीके से ईडी ने अपनी जांच शुरू कर दी है, उसके बाद ऐसा लगता है कि इन घोटालेबाजों के जो और भी बुरे दिन हैं वो शुरू हो चुके हैं और जल्द ही ये पूरे घोटालों से जब पर्दा हटेगा तो निश्चित तौर पर Rahul gandhi, sonia gandhi और प्रियंका वाड्रा को जेल जाने की नौबत भी आएगी। जय हिंद, जय भारत।